भर्ती डेट निकल चुका है, उस पर जाके अपना दौड़ करेंगे। दौड़ करने के बाद जो भी बच्चे बच्चे सेलेक्ट होंगे उनका फिर अगला मेडिकल डेट दिया जाएगा। मेडिकल डेट, उसके बाद फिर इनका री मेडिकल कुछ बच्चों का हो रह जाता है तो री मेडिकल में जाते हैं। फिर आठ बीम है, फिर दस बीम है, तो इसका छः बीम में सेटिस्फाई होता है सिर्फ कि आप पास हुए हैं। आठ बीम में गुड होता है और दस बीम में आपका एक्सीलेंट होता है। फिर जो युवा हैं दोबारा तैयार हुए हैं और इनका सोच यही है कि जब देशभक्ति करना है तो चाहे एक दिन के लिए करना क्यों ना पड़े, ये तो चार साल बहुत दिन है। यानी डेढ़ किलोमीटर है, सोलह सौ मीटर, सोलह सौ मीटर इनको पाँच चालीस में कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद रिटायर होने के बाद मेरा पहले से ये था कि मैं जाके तैयारी करवाऊँगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। अभी अग्निवीर के एयरफोर्स का एग्ज़ाम चल रहा है और वहीं दूसरी तरफ ये जो अग्निवीर के जो अभ्यर्थी हैं, विद्यार्थी हैं, वो अभी तैयारी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे कि किस तरह से अभी से वही वो लगे हुए हैं। जिस तरह से अग्निपथ योजना आई, लेकिन उसके बाद भी इनका मनोबल नहीं टूटा है, अभी भी ये लगे हुए हैं। इनका कहना है कि देश की तो सेवा करना ही करना है, चाहे वह चार साल हो या दो साल ही क्यों ना कर दी जाए, लेकिन करना ही है। हमारे साथ अभी Ranjeet Sir जुड़े हुए हैं जो कि घातक एकेडमी के हैं। ये सेना की तैयारी करवाते हैं और अग्निवीर जितने भी आप देख रहे हैं वो सारे जो दौड़ लगा रहे हैं उनकी तैयारी करवाते हैं। सर, आपका Live Bihar में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद Live Bihar को।
आ, सर मुझे ये बताइए कि अग्निवीर लोगों की आपको तैयारी करवा रहे हैं, जब यह योजना आई उसके बाद तो कुछ न कुछ तो इनके मन में आ, कुछ तो निराशा तो हुई हुई होगी।
बहुत निराशा था, लेकिन सरकार ने बहुत अच्छी चीज़ें बताई हैं इसके अच्छाइयों के बारे में।
हम्म, हम्म,
फिर जो युवा हैं दोबारा तैयार हुए हैं और इनका सोच यही है कि जब देशभक्ति करना है तो चाहे एक दिन के लिए करना क्यों ना पड़े, ये तो चार साल बहुत दिन है।
हम्म,
और फिर ज़ोर शोर से देख रहे हैं कि पूरा लग गए हैं सभी तैयारी में दोबारा और सभी जोश के साथ कर रहे हैं।
हम्म। सर, मैं देख रही हूँ कि लड़के तो हैं ही, लड़कियाँ भी यहाँ पर तैयारी कर रही हैं। लड़कियाँ किस चीज़ की तैयारी कर रही हैं?
लड़कियां भी अग्निवीर की तैयारी कर रही हैं आर्मी के लिए। जी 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 जी
अग्निवीर की तैयारी कर रही है। किस तरह से तैयारी करवाते हैं? और आप भी शायद पहले सेना में थे क्या?
जी, मैं सत्रह साल सेना में किया था।
हम्म,
उसके बाद रिटायर होने के बाद मेरा पहले से ये था कि मैं जाके तैयारी करवाऊँगा।
यानी कि आप सेना में थे तो आपसे बेहतर तो कोई जानेगा नहीं कि किस तरह से वहाँ पर ट्रेनिंग की जाती है, क्या-क्या सिचुएशन आते हैं, उसमें क्या हैंडल किया जाता है, उस तरह से आप बच्चों को तैयार करते होंगे, किस तरह से मोटिवेट करते हैं इन्हें?
जी बिल्कुल। देखिए, सेना के बारे में पूरा जानकारी और पूरा डिटेल तो मैं नहीं बताता हूँ, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बताने के बाद इनका मोरल अप होता है और सेना का जो भी बात होता है अंदर का वो कभी बाहर नहीं बताया जाता है।
हम्म, अच्छा।
लेकिन जितना होता है हौसला बढ़ाने वाली बातें वो हर चीज़ बताया जाता है कि सेना में कौन कौन से कमांडो हैं, सेना में क्या क्या ट्रेनिंग होता है, सेना में क्या क्या वेलफेयर मिलता है, इसके बारे में हमेशा इनको मोटिवेट करता रहता हूँ।
हम्म। जब ये लोग हताश हो जाते होंगे तो उन्हें तो मोटिवेट करते होंगे, या शुरू शुरू काफ़ी परेशानियां होती होगी। सेना में जाना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि सुनते हैं कि उसका ट्रेनिंग भी बहुत हार्ड होता है, पहले भी बहुत ये होता है। हाँ, और एक चीज़ और, जैसा कि मुझे जानकारी मिली है कि पहले इसका रिटर्न नहीं होता है, पहले इसका फिजिकल लिया जाता है, मेडिकल होता है, उसके बाद रिटर्न होता है।
हाँ, अभी आर्मी में तो ऐसा ही चल रहा है, शुरू से ही चल रहा है और अभी भी कंटिन्यू है।
हम्म।
पहले इनका सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा, फॉर्म भराएगा, फॉर्म भराने के बाद इनका जो डेट निकल चुका है, पहले ही भर्ती डेट निकल चुका है, उस पर जाके अपना दौड़ करेंगे।
हम्म।
दौड़ करने के बाद जो भी बच्चे बच्चे सेलेक्ट होंगे उनका फिर अगला मेडिकल डेट दिया जाएगा। मेडिकल डेट उसके बाद फिर इनका री मेडिकल कुछ बच्चों का हो रह जाता है तो री मेडिकल में जाते हैं, और जो इन दो दो चीज़ों से जो पार करने के बाद इनका फिर रिटर्न होता है।
हम्म।
रिटर्न के बाद मेरिट लिस्ट बिल्कुल फेयर होता है, इसमें इसमें कोई वो नहीं है।
तो अभी जो फॉर्म भरा जा रहा है, क्या लग रहा है उसका एग्ज़ाम कब होगा?
अभी जो फॉर्म भरा जा रहा है इनका क्लियर है कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीने हैं इनके भर्ती के। सभी जोन का अलग अलग है, टाइम कम है।
यानी कि टाइम कम है, टाइम कम है, कितना दौड़ना पड़ता है?
इनका 1.6 यानी डेढ़ किलोमीटर है, 1600 मीटर, 1600 मीटर इनको 5:40 में कंप्लीट करना पड़ेगा।
हम्म।
और अगर ये यहाँ पे पाँच मिनट में मारते हैं तभी जाके वहाँ पे संभव हो पाता है, क्योंकि वहाँ भीड़ ज़्यादा होता है। भीड़ होने के कारण नर्वस हो जाते हैं बंजे बच्चे, जो आगे निकल जाता है फिर उसको काटना बहुत मुश्किल हो जाता है।
नर्वस हो जाते हैं।
फिर ये जो पाँच मिनट चालीस सेकेंड है ये बहुत भारी पड़ जाता है।
और क्या होता है सर, मतलब दौड़ के अलावा और क्या क्या होता है?
देखिए, दौड़ के अलावा बीम है, दस बीम। अगर आप छः बीम मारते हैं तब भी पास हैं, लेकिन वो पॉइंट आपका जुड़ता है बीम का। बीम का छः छः बीम है, फिर आठ बीम है, फिर दस बीम है, तो इसका छः बीम में सेटिस्फाई होता है सिर्फ कि आप पास हुए हैं। आठ बीम में गुड होता है और दस बीम में आपका एक्सीलेंट होता है। फिजिकल भी पूरा सौ नंबर का होता है।
अब जो बच्चे यहाँ नहीं पहुँच रहे हैं, कोई ट्रेनर के पास नहीं पहुँच रहे हैं, घर पे ही वो सोच रहे हैं कि हम गांव में रह रहे हैं, यहीं पर अपना तैयारी कर लें, उनके लिए तो थोड़ा सा हार्ड होगा ही, तो वो कैसे परिश्रम करें ये बताइए उनके लिए।
मेन है कि देखिए, बस ये सब चीज़ें जो चल रहा है, जो सुविधाएं मिल रहा है यहाँ पे कि बहुत से एकेडमी हैं और उसमें से बच्चे तैयारी कर रहे हैं।
हम्म।
पहले एकेडमी नहीं था, फिर भी बच्चे सेना में जाते थे और मजबूत रहते थे, इससे भी ज़्यादा मजबूत।
जा रहे थे। हम्म।
तो पुराना आदमी, पुराना ख्याल, पुराना खान पान, उससे स्ट्रांगनेस बहुत ज़्यादा था। और अभी क्या है कि बच्चे दौड़ रहे हैं गांव में, तो उनके लिए एक ही दिक्कत है कि उनको पता ही नहीं है कि दौड़ने के बाद करना क्या है, करना क्या है।
अच्छा, दौड़ने के बाद करना क्या रहता है?
दौड़ने के बाद अगर पेट का एक्सरसाइज करते हैं, बाजू का एक्सरसाइज करते हैं, तो आपके लिए हर चीज़ अच्छा हो जाता है। अगर पेट मजबूत है तो आपका बीम बढ़िया हो जाएगा, रनिंग बढ़िया हो जाएगा। बाजू मजबूत है तो वैसे भी आपका बीम मजबूत हो जाएगा, तो ऐसे भी आपका नंबर ज़्यादा से ज़्यादा हाइट उठेगा।
अच्छा, दौड़ने के बाद ये एक्सरसाइज करना है कितने देर तक?
जी, बहुत ज़रूरी है। ये तो सेट वाइज बना के कर सकते हैं। कोई दस का पुशअप मार सकता है, दस का तीन तीन बार मार सकता है, पाँच बार मार सकता है।
और ये जो बीम बनाने की बात कर रहे थे कि वो भी लिया जाता है, तो वो कैसे करें?
जी, उसके लिए पेट का मजबूत होना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक पेट से ताकत नहीं मिलता है तब तक बॉडी अप नहीं करता है, तो चिन अप करने में बहुत दिक्कत आ जाता है उसमें फिर।
लड़कियां का क्या होता है सर, वो लोग को कैसा लिया जाता है?
लड़की का रनिंग है और ये हाई जंप है।
अच्छा,
तो लड़की का भी टफ है रनिंग, इसका भी सोलह सौ है, लेकिन इसमें टाइम ज़्यादा है। इनमें आपका साढ़े सात मिनट से आठ मिनट का टाइमिंग दिया गया है, तो इसमें से लड़कियां कर लेती हैं।
और एग्ज़ाम किस तरह के लिए जाते हैं?
सेम सेम एग्ज़ाम सेम होगा जी।
सेम होगा। चलिए, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए और भी कुछ आप कहिएगा।
देखिए, बच्चों का मोटिवेट करने के लिए यहाँ पे रनिंग तो है ही, फिजिकल है, साथ में बीच बीच में इनका मनोरंजन के लिए गेम करवा देते हैं आपस में, तो गेम के माध्यम से भी मनोबल अप हो जाता है, खुशी मिलता है, जिससे ये थकावट तो होता है, लेकिन किसी दिन गेम हो जाता है तो दो तीन दिन आने का इनका चेष्टा बढ़ जाता है कि गेम खेलने का फिर मौका मिलेगा।
हम्म, अच्छा, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। तो आप देख रहे हैं कि कैसे अग्निवीर में जाने के लिए जो भी यहाँ पर अभ्यर्थी हैं वो तैयारी कर रहे हैं, लगातार तैयारी कर रहे हैं, चाहे गर्मी हो या जो भी हो। इनका एग्ज़ाम अभी आने वाला है, क्योंकि अभी फॉर्म भरा गया है तो हार्डली नवंबर या दिसंबर तक इनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। उसके लिए ये मजबूती से, लड़की हो या लड़का, सभी लोग इस फील्ड में तैयारी कर रहे हैं। चलिए, और भी अगर आपके कुछ भी जहन में सवाल हैं तो आप सवाल कीजिए और हम फिर से यहाँ पर पहुँचते हैं और जो भी अग्निवीर का तैयारी करवा रहे हैं, चाहे दारोगा हो, सिपाही हो, किसी का भी तैयारी करवा रहे हैं, हम फिर उनसे बात करते हैं। बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।